Exercise number 1.4 question number 1 part 1 है। हमें तीन सेट्स गिवन है, m is equal to 5, 10, 15 and 20 and L is equal to 0, 1, 2, 3, 4 and set N है हमारे पास minus five, minus four, minus three, minus two and minus one. और इसमें हमने प्रूफ क्या करना है जी, हमने प्रूफ ये करना है कि L union into M intersection L is equal to L, के L union into M intersection N is equal to L। क्या अगर हम लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करें तो सॉल्व हम किस तरह करेंगे, सबसे पहले हमने सॉल्व करनी थी bracket M intersection N find करेंगे, सेट एम और एन का लेंगे इंटरसेक्शन, जो आंसर आएगा उसका सेट एल के साथ ले लेंगे यूनियन। इस तरीके से हमारी लेफ़्ट साइड जो है वो सॉल्व हो जाएगी। और क्वेश्चन ये कह रहा है जी कि अगर आप लेफ्ट हैंड साइड को सॉल्व करेंगे तो जो आपका आंसर आना चाहिए वो सेट एल के इक्वल आना चाहिए, ये नहीं कि हमारे पास जो आंसर आएगा that should be 0 1 2 3 4, ये सेट हमारे पास इसका आंसर आना चाहिए। ठीक है जी, तो सॉल्व करेंगे जी। लेफ्ट हैंड साइड हमारे पास है L union into M intersection N, ये लेफ्ट हैंड साइड हमने लिख लिया। तो सबसे पहले हम सॉल्व करेंगे ब्रैकेट को, जो ब्रैकेट के अंदर हमारे पास सेट है वो है जी एम इंटरसेक्शन एन। तो सबसे पहले हम एम सेट और एन सेट क्या क्या करेंगे, लेंगे इंटरसेक्शन। सेट एम के हमारे पास एलिमेंट है 5, 10, 15 एंड 20, इंटरसेक्शन विद एन के जो एलिमेंट है minus five, minus four, minus three, minus two and minus one. और इंटरसेक्शन में हम क्या करते हैं, इंटरसेक्शन में दोनों सेट्स के जो कॉमन एलिमेंट होते हैं वो लिखते हैं। दो सेट का जब हम लेंगे इंटरसेक्शन तो इंटरसेक्शन में हम क्या करेंगे, जो दोनों सेट के कॉमन सेम एलिमेंट होंगे वो लिखते हैं। तो यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे हमारे पास कोई भी सेट, दोनों सेट में से कोई भी कॉमन एलिमेंट कंटेन नहीं कर रहा। ठीक है जी, जो सेट एम के एलिमेंट हैं वो सेट एन के अंदर एक भी एलिमेंट एग्जिस्ट नहीं करता। सो इन दिस केस हमारे पास जो इनका इंटरसेक्शन आएगा that is only empty set और फाइव। अब ब्रैकेट को हमने सॉल्व कर लिया। अब यहाँ पे लेफ्ट साइड जो साइड आपने सॉल्व करनी है यहाँ पे लिखना वही है जी। ठीक है, हमने क्या फाइंड किया, एम इंटरसेक्शन एन, तो जो यहाँ पे लिखेंगे वही एलिमेंट वही ऑपरेशन हम करेंगे। जो लेफ्ट साइड पे लिखेंगे तो वही ऑपरेशन आपने, ये आपने बात याद रखनी है। तो सबसे पहले आपने क्या किया जी, एम इंटरसेक्शन एन, चूँकि ब्रैकेट वाले को सॉल्व किया तो यहाँ पे एम इंटरसेक्शन एन ही लिखना है और आगे वही ऑपरेशन जो यहाँ पे लिखेंगे उसी को आपने प्रैक्टिकली यहाँ पे उसको लिखना है, उसको आपने वेरीफाई करना है। ठीक है जी, सो एम इंटरसेक्शन हमने फाइल कर लिया। अब हम सॉल्व करेंगे जी L union into M intersection N।
तो हमारे पास आ जाएगा L union into M intersection N. अब एम इंटरसेक्शन एन हमने फाइंड कर लिया, ब्रैकेट को सॉल्व किया तो हमारे पास आ गया था एम्प्टी सेट। अब इसका हमने लेना है यूनियन सेट एल के साथ, और एल के एलिमेंट हमारे पास हैं zero one two three four union empty set. चूँकि हमारे पास जो हमने सॉल्व किया था ब्रैकेट, उसका हमारे पास आंसर आ गया था एम्प्टी सेट। तो जब यूनियन लेते हैं तो यूनियन में क्या करते हैं हम, यूनियन में हम दोनों सेट्स के एलिमेंट को कंबाइन करते हैं। ठीक है जी, zero one two three four and empty set. जब इन्हें कंबाइन करेंगे यूनियन में, यहाँ पे तो कोई एलिमेंट ही नहीं होगा, तो यही हमारे पास आंसर आ जाएगा which is equal to set zero one two three and four. अगर आप देखें तो ये जो हमारे पास सेट है, यही सेट हमारे पास एल सेट था। तो यही हमने प्रूफ करना था कि ये जो इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास जो आंसर आएगा वो सेट एल होगा। सो याद रखिएगा कि जो चीज़ आपने सॉल्व करनी है लेफ़्ट साइड पे पूरे का पूरा वही टर्म आपने लिखनी है। ठीक है जी, तो जब इसको सॉल्व करेंगे तो सेट हमारे पास एल के इक्वल आंसर आ गया। So we have proved result in this case. तो ये हमारा रिक्वायर्ड रिजल्ट था, ये part (a) का सोल्यूशन हमारे पास आ गया। अब है जी part (b) हमारे पास, that is L intersection into L union M equals to L. कि एल यूनियन एम को पहले हम सॉल्व करेंगे जैसे हमने प्रीवियस पार्ट में किया था, फिर उसका लेना है इंटरसेक्शन एल के साथ, तो उसका आंसर है सेट एल ही आना चाहिए। लेफ्ट हैंड साइड आपने यहाँ पे लिख लिया है और सबसे पहले ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे। ब्रैकेट में हमारे पास है जी एल यूनियन एम, एल और एम का लेंगे यूनियन। यूनियन में हम क्या करते हैं जी, which contain both ये element of, element of both sets. ठीक है जी, एल के भी एलिमेंट आ जाएंगे और एम के भी एलिमेंट हमने यहाँ पे यूनियन में लिख दी है। अब जब ब्रैकेट को सॉल्व कर लिया, अब हमने क्या करना है जी, L intersection into L union M. L union M के साथ जो एल होगा इसका लेना है जी इंटरसेक्शन। इंटरसेक्शन जब लेंगे तो एल सेट है हमारे पास zero one two three and four, इसका हमने लेना है इंटरसेक्शन किसके साथ, जो एल इंटरसेक्शन एम हमने एल यूनियन एम जो हमने फाइंड किया था इसका लेंगे, इसके साथ इंटरसेक्शन करेंगे इनका। तो एल के सेट हमारे पास ये है और एल यूनियन एम जो हमने फाइंड किया था zero one two three four five ten fifteen and twenty, जब इनका हम लेंगे दोनों सेट्स का इंटरसेक्शन, तो इंटरसेक्शन में हम क्या करते हैं जी, कॉमन एलिमेंट लिखते हैं। ठीक है, तो लेफ्ट साइड पे जो भी ऑपरेशन आपने करना है, जो चीज़ आपने वेरीफाई करनी है, जो चीज़ फाइंड करनी है, वो पूरे का पूरा यहाँ पे आपको लिखना ज़रूरी है, वरना क्वेश्चन आपका टोटली गलत हो जाएगा। L intersection into L union M हमने अब आपको सॉल्व करना है, वो लिखेंगे तो जब इंटरसेक्शन लेंगे तो कॉमन एलिमेंट सेम एलिमेंट हमारे पास आ जाएंगे zero one two three four five, जो कि सेट एल में भी हैं और इस वाले सेट में भी होंगे। ठीक है जी, तो ये जो एलिमेंट हमारे पास जो सेट आ गया that is equal to set L. ये सारे के सारे एलिमेंट सेट एल के इक्वल, सेट एल के एलिमेंट थे। So again in this case result is proved. तो ये दो पार्ट हैं आपके और इस तरीके से आपने बाकी पार्ट भी करने हैं।